समस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे काउंटर सिंकिंग ओपरेशन के बारे में जो ड्रेलिंग मशीन ओपरेशन का एक टाइप है जानेंगे इस ओपरेशन को किस टूल की मदद से किया जाता है और कैसे इसको करते हैं और इसको करने का में परपस क्या रहता है तो काउंटर सिंकिंग जो ओपरेशन है इसे हम इसलिए करते हैं ताकि जो भी हमारा स्क्र्यू है जिसकी जो सेफ है अगर आप यहां देखें कॉनिकल सेफ की सीट होती है और यह जो कॉनिकल सेफ की सीट है वो वर्क पीस में अच्छी तरह से वो सेट हो जाए इसलिए सबसे पहले हम जो ड्रिल बिट है इसकी मदद से एक होल तयार करते हैं और इसमें अगर हम वूड स्क्र्यू को इंसर्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पर इस स्क्र्यू का जो कौनिकल सेट है वो सरफे से उपर रह जाती है तो इसके बाद हम करते हैं काॉंटर सिंक टूल की मदद से खोल किया जाता है और उसमें कैये कि होल का जो टोब पोर्शन है वाहां पर एक सोर्ट डिस्टेंस तक कौनिकल सेफ परदान की जाती है conical shape इसलिए परदान करते हैं ताकि जो screw का जो conical seat होती है upper end पर वो इसमें अच्छी तरह से fit हो जाए तो देखेंगे कि किस प्रकार से जो counter sink tool की मदद से हमने hole बनाया था उसमें जो wood screw है वो पूरी तरह से fit हो गया है और जो conical shape हमने बनाई थी hole की उसमें screw की जो seat थी conical वो पूरी तरह से fit हो गया है work piece surface के बिल्कुल साथ में अगर आप देखें तो इस प्रकार से counter sinking operation को perform किया जाता है तो अगर आप देखें जब हम इस operation को perform करते हैं जो counter sinking tool होता है उससे हम drill chuck में इसको hold किया जाता है और work piece को work table पर clamp कर लिया जाता है और उसके बाद जो counter sinking tool है जो work piece होता है वो एक दूसरे के साथ alignment में लेकर आते हैं फिर हम motor को start करते हैं spindle rotate करना शुरू कर देता है जब spindle rotate करता है तो हमारा counter sink tool भी rotate करना शुरू कर देता है और यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि जो spindle की speed है वो slow speed हमें रखनी है क्योंकि जो slow speed है वो suitable रहती है counter sinking operation के दोरान और feed direction अगर आप देखें हम downward direction में feed provide करते हैं और उसके बाद इसको upward direction में फिर से हम tool को लेकर जा सकते हैं तो इस परकार हम कहें कि इस operation को करते समय अगर हमें smooth job चाहिए तो हमें cutting oil का भी इस्तेमाल करना पड़ता है दूसरी बात जब हम work piece को work table पर अच्छी तरह से clamp नहीं कर पाते किसी dull tool का इस्तेमाल करते हैं या फिर ज़्यादा spindle speed का इस्तेमाल करते हैं तो उस case में जो हमें counter sinking operation के दोरान जो hole मिलता है उसका surface rough हो जाता है तो इसलिए हमें थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है तो अब बात करते हैं कि जो counter sinking tool हम इस process में इस्तेमाल करते हैं उसमें जो standard included angle हैं वो कौन कितने हो सकते हैं तो यहां अगर आप देखें यह अलग-अलग type के counter sinking tool है यह इसका sank portion होता है जिसे हम drill check में fit करते हैं और उसके बात देखें जो standard included angle हमें मिलते हैं जो market में available हैं 60 degree में available है 82 degree में 90 degree, 100 degree, 110 degree और 120 degree यह कुछ standard included angle होते हैं counter sink tool के लिए जो market में available होते हैं तो दोस्तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss किया कि drilling machine पर किया जाने वाला counter sinking operation यह इसलिए करते हैं ताकि जो हमारे counter sinking जो conical seat होती है screw की या फिर nut की उसको अच्छी तरह से हम work piece में उसको fit कर सकें तो एक conical से परदान की जाती है एक drilling hole हम already जब हम बना लेते हैं उसके बाद इस operation को करते हैं क्योंकि सबसे पहले हम drill bit की मदद से drill करते हैं एक hole को फिर secondary जो operation है वो counter sinking operation होता है तो आज हमने आपके साथ discuss किया counter sinking operation अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, students के साथ और channel को subscribe करना ना भूलें जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे कि अधने सुब रहे